Good morning everyone, welcome to Civil Services Study. 27 मार्च हो गई आज जब ये टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है। फोकस करेंगे इंपॉर्टेंट Current Affairs के प्रश्नों पर UPPCS के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर इस टेस्ट तक पहुँच सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। फरवरी 2021 में किस यूरोपीय देश ने इस्लामी कट्टरपंथ से लड़ने के लिए कट्टरपंथ विरोधी विधेयक को पारित किया है? किसने किया है? किस यूरोपियन कंट्री ने? फ्रांस ने। तो देखिए, फरवरी 2021 में फ्रांस ने इस्लामी कट्टरपंथ से लड़ने के लिए कट्टरपंथ विरोधी विधेयक जो है वो पारित किया है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से वह इस्लामी देश कौन सा है जिसने फरवरी 2021 में सेना में महिलाओं के प्रवेश को अनुमति प्रदान की है? इस्लामिक कंट्री है, सेना में महिलाओं के प्रवेश को अनुमति प्रदान करने वाला सऊदी अरब। तो सऊदी अरब ने फरवरी 2021 में सेना में महिलाओं के प्रवेश को अनुमति प्रदान की है। सीधे सीधे याद रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस कब मनाया जाता है? दिसंबर में, 11 दिसंबर को। तो अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस 11 दिसंबर को मनाया जाता है। 11 दिसंबर 2020 को मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस यानी इंटरनेशनल माउंटेन डे की थीम क्या थी? पर्वतीय बायोडाइवर्सिटी, मतलब पर्वतीय जैव विविधता। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा फरवरी 2021 में जारी विश्व पर्यटन बैरोमीटर के अनुसार किस वर्ष को किस वर्ष को वर्स्ट ईयर ऑन रिकॉर्ड घोषित किया गया है? बताइए। 2019 को, 20 को, 18 को या 17 को? 17 18 नहीं, वर्ष 2020 को। तो संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा फरवरी 2021 में जारी विश्व पर्यटन बैरोमीटर के अनुसार वर्ष 2020 को वर्स्ट ईयर ऑन रिकॉर्ड घोषित किया गया। ठीक है, और सब कुछ किसके कारण हुआ ये? कोविड नाइन्टीन के कारण। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। केंद्रीय बजट 2021-22 के अनुसार कब तक कब तक ब्रॉड गेज रेल मार्ग का 100% विद्युतीकरण करने का लक्ष्य रखा गया है? बताइए। इलेक्ट्रिसिटी से दौड़ेंगे सारे के सारे रेल इंजन और ट्रेन, क्योंकि डीजल जब निकलता है तो बहुत पोल्यूशन करता है। कब तक है ये? 2026-25 तो बहुत दूर है, उससे पहले ही कर लेंगे 2023 तक। तो केंद्रीय बजट 2021-22 में वर्ष 2023 तक ब्रॉड गेज रेल मार्गों का 100% विद्युतीकरण करने का लक्ष्य रखा गया है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। केंद्रीय बजट 21-22 में देश में कितने नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर बायोलॉजी के निर्माण का प्रस्ताव है? कितने बनाने हैं? चार बनाने हैं। तो केंद्रीय बजट 2021-22 में देश में चार नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर बायोलॉजी के वायरोलॉजी के निर्माण का जो है वो प्रस्ताव है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। हाल ही में किसे wild life photographer of the year 2020 पुरस्कार से सम्मानित किया गया? Wild life photographer of the year 2020 Aishwarya Sridhar को। Aishwarya Sridhar, option number C. तो हाल ही में ऐश्वर्या श्रीधर को world wild life photographer of the year 2020 पुरस्कार से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने हाल ही में किसे हीरो इंडिया वीमेन लीग 2020-21 की मेजबानी सौंपी है? हीरो इंडिया वीमेन लीग 2020-21 की मेजबानी कौन करेगा? उड़ीसा। तो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने हाल ही में उड़ीसा को हीरो इंडिया वीमेन लीग 2020-21 की मेजबानी सौंपी। सौ प्रतिशत सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला देश का पहला हवाई अड्डा, देश का पहला है इसलिए इम्पोर्टेंट है। कौन सा है ये? इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली, ये तो है नहीं, ठीक है, सौर ऊर्जा से संचालित। ये है पुदुचेरी हवाई अड्डा। देखिए जो छोटा हवाई अड्डा होगा उसी की संभावना अधिक रहती है पूरा सौर ऊर्जा से संचालित करने की, वरना इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत अभी है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लेकिन धीरे धीरे। तो देखिए पुदुचेरी हवाई अड्डा जो है भारतीय विमानन प्राधिकरण, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण का पहला ऐसा हवाई अड्डा है जो पूरी तरह से सौर ऊर्जा से संचालित है। यहाँ 2 अक्टूबर 2020 को अनुमानित 2.8 करोड़ की लागत के साथ सौर ऊर्जा संयंत्र को लगाया गया। आसन वेटलैंड बताइए निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? आसन वेटलैंड उत्तराखंड का पहला, ठीक है, आर्द्रभूमि है, इसलिए इम्पोर्टेंट है, ये उत्तराखंड में है। तो आसन वेटलैंड उत्तराखंड के देहरादून में स्थित कंजर्वेशन रिजर्व है, जिसे 16 अक्टूबर 2020 को रामसर कंजर्वेशन साइट के रूप में सूचीबद्ध किया गया। यह उत्तराखंड का पहला रामसर साइट है, ठीक है, पहला रामसर साइट है, इसलिए इम्पोर्टेंट है। यह वेटलैंड यमुना नदी के तट पर स्थित है और यहाँ लगभग हर वर्ष सर्दी के मौसम में दस हज़ार के लगभग देसी विदेशी पक्षी आते हैं। काबरताल झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? बताइए। काबरताल झील यह है बिहार में स्थित।
तो काबरताल झील बिहार के बेगूसराय में स्थित है और ये बिहार का पहला रामसर साइट है। ठीक है, पहला रामसर साइट है बिहार का। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, दो स्टेटमेंट है, बताने कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। नवंबर 2020 में महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले के लोनार में स्थित उल्का झील को रामसर साइट घोषित किया गया है। ठीक है, उल्का क्या बोलते हैं इसको? क्योंकि ये उल्का के गिरने से बनी थी कई सौ साल पहले। ठीक है, ना इसको लोनार झील के नाम से जानते हैं। यह महाराष्ट्र का नंदुर मदमहेश्वर पक्षी अभ्यारण्य के बाद दूसरा रामसर साइट है। दूसरा है कि पहला है? देखिए दूसरा ही है, करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग और सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्री नितिन गडकरी ने 20 अक्टूबर 2020 को असम के जोगी घोपा में देश के पहले, देश का पहला है इसलिए इम्पोर्टेंट है, मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से रखा। इसका विकास भारत में भारत सरकार की जो महत्वाकांक्षी परियोजना है भारतमाला परियोजना, उसके तहत किया जाएगा। भारतमाला परियोजना के तहत भारत का पहला multi modal logistic park Assam के जोगी घोपा में। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग और सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्री नितिन गडकरी ने 20 अक्टूबर 2020 को असम के जोगी घोपा में देश के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से रखी। छः सौ तिरानवे दशमलव नौ सात करोड़ रुपए की लागत से इस पार्क से लोगों को जो है सीधा जोड़ा जाएगा हवाई कनेक्टिविटी के माध्यम से, सड़क कनेक्टिविटी के माध्यम से और रेल कनेक्टिविटी और जलमार्ग कनेक्टिविटी के माध्यम से भी। देखिए इसका जो विकास है भारत सरकार की महत्वाकांक्षी भारतमाला परियोजना के तहत किया जाएगा। ठीक है, तो भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क असम में भारतमाला परियोजना के तहत, और यह एक अंतर्राष्ट्रीय पार्क होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। देश का पहला टायर पार्क कहाँ स्थापित करने की घोषणा की गई है? देश का पहला टायर पार्क कहाँ बनेगा? कलकत्ता में, पश्चिम बंगाल। तो इकतीस अक्टूबर 2020 को पश्चिम बंगाल के कलकत्ता में भारत के पहले टायर पार्क को स्थापित करने की घोषणा की गई। इस पार्क में स्क्रैप और ख़राब हो चुके पुर्जों से बनी कलाकृतियों को प्रदर्शित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आ जाइए। भारत का पहला गंगा अवलोकन संग्रहालय निम्नलिखित में से कहाँ स्थापित किया गया है? स्थापित हो गया है, पहला है इसलिए इम्पोर्टेंट है, गंगा अवलोकन संग्रहालय उत्तराखंड के हरिद्वार में।
तो उनतीस सितंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा उत्तराखंड के हरिद्वार में, ठीक है, अपनी तरह के पहले गंगा अवलोकन नामक संग्रहालय का उद्घाटन किया गया। इस संग्रहालय की स्थापना से गंगा नदी की जैव विविधता तथा उसकी संस्कृति को समझने में सहायता मिलेगी। तो ये पंद्रह प्रश्न थे करंट से रिलेटेड, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा, ठीक है। आप सब्सक्राइब कर सकते हो Civil Services Study चैनल को। लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। जितनी भी टेस्ट सीरीज़ इस चैनल पर चल रही हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ठीक है। धन्यवाद।